जानिया आज खिसारी लाल यादो बिग बॉस के घर से जाएंगे बाहर या रहेंगे घर के अंदर तो चलिए आज हम आपको बता देते हैं कि वोटिंग ट्रेंडिंग में कौन ट्रेंड कर रहा है कौन नहीं तो भाई आज हम सिर्फ टॉप वाली रेटिंग बताएंगे बॉटम वाली यानि नीचे से जो हैं उनके बारे में नहीं बताएंगे सिर्फ टॉप फाइव वाली बताएंगे और आपको पता चल जाएगा कि खेसारी बाहर जाएंगे या फिर रहेंगे घर के अंदर वैसे इस बार बिग बॉस में 11 लोग नॉमिनेट हुएं ये तो आपको पता है उसमें से खेसारी लाल यादो भी नॉमिनेट हैं आपको बता दे पहले नमबर पर है सिदार सुकला असुकला हमेशा की तरह ट्रेंड कर रहें उनकी fan following हमेशा की तरह उन्हें इस बार भी support कर रही है दूसरे नमबर पर है असीम रियाज सिदार सुकला के best friend बने हुए हैं घर में तीसरे नमबर पर हैं सहनाज जी हाँ सहनाज गिल तीसरे नमबर पर है चोथे नमबर पर है पंजाब की एश्वर राय कही जाने हीमान सी खुराना और पाच्वे नमबर पर है जी हाँ आप की धड़कने तेज हो जाएंगी पाच्वे नमबर पर है खेसारी लाल यादो आपक आप Google से vote कर रहे हैं खेसारी लाल या दो को तो उसमें trending में वो चौते अस्थान में बताएंगे आपको बता दे कि Google की जो वो ट्रेंडिंग होती है उसे इतनी माननेता नहीं दी जाती है उसे voting सिस्टम में नहीं लाया जाता है अगर आप Google में vote कर रहे हैं तो प्लीज ना करक वोट पर से जाकर वोट किजिए वbn एप से जाकर क्योंकि यहीवोट इंग काउंटिंग होती है । वैसे आपको बता दे कि भले ही खेसारी लाल या दो, Google की रेटिंग में चौथे अस्थान पर हैं लेकित वोट की जो रेटिंग है जो एक्चुल रेटिंग है उसमें वो पाचवे पायदान पर है तो इसका मतलब है आज खेसारी लाल याद अगर इसी तरह उन्हें वोट मिलता रहा तो बिल्कुल भी बाहर नहीं जाएंगे अभी तक सिती यही पर आ जाएंगे तो पारस छाबडा रहेंगे और फिर आरती आरती की बहुत ही रेटिंग गिरी हुई कहां वो टॉप 5 में थी अब आठ्वे पायदान पर आ और अब सातवे पायदान की बात करें तो भाई दे बोलीना है जी हाँ देबोलीना सातवे पायदान पर है और छठे पायदान पर विकास सिंग है यह रही आपकी रेटिंग लेकिन आप टॉप 5 की रेटिंग जब आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि खिसारी लाल यादो अब इस बार घर से बाहर नहीं जाएंगे इसी तरह वोटिंग करते रहिए आपके फेवरेट सुपरस्टार के लिए तो वो घर में जमे रहेंगे और अब आपका एंटेटेन्मेंट तो धीरे धीरे इसे लिए इन खिसार लाल यादो कर ही रहें बोच्प्री जगत की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्स्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें